हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
प्रो.धर्मेन्द्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार, jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। पिछली राशियों के ब्यौरा हम आपको बता चुके हैं, यानी कि मेष राशि का ब्यौरा, आपकी वृषभ राशि का ब्यौरा, मिथुन, कर्क और उसी में से आपकी कन्या, धनु, सिंह, वृश्चिक का ब्यौरा हम आपको बता चुके हैं। तो जिनकी पिछली आठ rashiya हैं वो हमारा दूसरा वीडियो देख लें। अब हम इस वीडियो में हम चार राशियों की बात करेंगे और राशिफल की बात करेंगे, उपाय की बात करेंगे। इस सप्ताह का राशिफल कैसा रहेगा, इस सप्ताह आपको क्या उपाय करने हैं और ये राशिफल रहेगा आठ जुलाई से लेकर के चौदह जुलाई, यानी कि मंडे टू संडे। और हाँ, एक चीज़ और बताएं आपको, आपका ये वीकली राशिफल हम प्रत्येक करीब करीब सात आठ दिन के ड्यूरेशन के हिसाब से हम रात्रि में ही इस राशिफल को आपके लिए भेज देते हैं, अपलोड कर देते हैं। जो व्यक्ति अपनी राशि सुनने के साथ साथ अपने उपाय भी यदि करता है तो उसको अधिक फल की प्राप्ति होती है। अब कहना नहीं चाहिए राम जी की वही राशि है, रावण की वही राशि है। अब बताइए क्या राशिफल, कितना राशिफल में फ़र्क आ जाता है। राशि एक है लेकिन ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक असुर प्रवृत्ति में है और एक प्रभु है। कंस की वही राशि है, कृष्ण की वही राशि है, है ना। तो इसीलिए कई बार आप लोग नकारात्मक सुन करके अपनी राशि के बारे में भयभीत हो जाते हैं। तो मेरे दर्शकों, भयभीत नहीं होना, सिर्फ एक तत्काल क्षणिक, इसलिए हमने प्रतिदिन का राशिफल आपको बताना हमें भी अच्छा नहीं लग रहा था और आप लोगों के हज़ारों की संख्या में सुझाव आए कि शर्मा जी वीकली राशिफल बताइए। क्यों? देखिएगा, कोई भी ग्रह मेरे दर्शकों प्रतिदिन चेंज नहीं होता और ग्रह चेंज नहीं होगा तो फिर आपका भाग्य भी चेंज नहीं होगा। भाग्य में परिवर्तन, जीवन में परिवर्तन, अगर हम ज्योतिष की बात मानते हैं तो ग्रहों में परिवर्तन होगा तभी होता। केवल चंद्रमा दो दिन में परिवर्तित होता है, बाकी कोई भी ऐसा ग्रह नहीं है सात ग्रह होते हैं, दो छाया ग्रह होते हैं राहु केतु, कुल नौ। नौ ग्रहों में कोई भी ऐसा ग्रह नहीं है जो रोज़ रोज़ चेंज होता हो, इसलिए रोज़ रोज़ का राशिफल कहीं ना कहीं तुक्का फिकेशन सा महसूस हो जाता है। अब देखिएगा वीक में चंद्रमा भी दो तीन राशियों में परिवर्तन हो जाते हैं, उधर दो तीन वीक के बाद कहीं ना कहीं सूर्य का ये हर सूर्य हर एक महीने में परिवर्तित होते हैं, कोई ना कोई ग्रह कहीं ना कहीं एक दो सप्ताह में परिवर्तन के मूड में आ जाता है। इसलिए हमें भी उपयुक्त यही लगता है कि वीकली राशिफल आपको बताया जाए। तो आइए दर्शकों, अब हम बात करते हैं 8 जुलाई से लेकर के 14 जुलाई के राशिफल के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे इस वीडियो में चार राशियों की, और सबसे पहले बात करेंगे धनु राशि की, सेगिटेरियस। अब सेगिटेरियस जो राशि है ये अपने आप में बड़ी भावुक भी राशि है और अपने आप में जन्म से लेकर के जीवन की आखिरी सांस तक ये संघर्षशील राशि है। हालांकि संघर्ष तो किसके जीवन में नहीं होता, सबके जीवन में होता, लेकिन बड़ा उतार चढ़ाव देखने वाली ये राशि है। खैर, मैं यह राशि की परिभाषा ना देते हुए राशिफल पर आपसे बात कर लेता हूँ। थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि हमारा जो राशिफल होता है दर्शकों, वो लग्न के ऊपर आधारित होता है। आपके लग्न में जो राशि विद्यमान है, हम उस राशि से कहीं ना कहीं आपका राशिफल बताने का प्रयास करते हैं। यानी कि जिन लोगों के लग्न में धनु राशि विद्यमान है तो वो अपना ये राशिफल माने जो हम बता रहे हैं। अब वो आपको समझना है कि आपका लगन क्या है, आपके लगन में राशि क्या है, वो आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, एक ब्यौरा दे देते हैं। धनु राशि के हिसाब से आपके लग्न में शनि और केतु विद्यमान हैं, सप्तम भाव में सूर्य बुध राहु विद्यमान हैं और आपके द्वितीय भाव में बृहस्पति और चंद्र विद्यमान हैं और आपके अष्टम भाव में मंगल और बुध विद्यमान हैं। इस हिसाब से अब आपका राशिफल हम बताते हैं। आपके लगन में ही शनि आ गए, आपके लगन में ही केतु आ गए और सप्तम भाव में सूर्य दृष्ट हो गए। अब जो विद्यार्थी वर्ग है, विद्यार्थी वर्ग के लिए कोई चिंता का सब्जेक्ट नहीं है। स्टूडेंट वर्ग की हम बात करें, ये सप्ताह ईश्वर की कृपा से बेटा आनंद का बीतेगा। इस सप्ताह आपको जो कुछ याद नहीं होता है वो लर्न होने के भी पूरे पूरे चांस हैं, यानी कि ये सप्ताह विद्यार्थी वर्ग के लिए अच्छा जाएगा। यहाँ मैं एम्प्लॉयज़ की बात कर लेता हूँ, चाहे आप प्राइवेट सेक्टर में हैं या आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं। इस सप्ताह यदि हम देखें तो आपके लिए ईश्वर की कृपा रहेगी और कहीं ना कहीं आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। कहीं ना कहीं ये सप्ताह आपके लिए शुभ संदेश लेकर के आ सकता है और कहीं ना कहीं इस सप्ताह आपको बड़ी विजय प्राप्त हो सकती है। इस सप्ताह कोई बड़ा समझौता आपके संग हो सकता है। कहने का मतलब जॉब सेक्टर, अब जब हम जॉब सेक्टर बोलें उसे आप प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों ही समझ के चला करें। जॉब सेक्टर में कहीं ना कहीं अच्छे उतार चढ़ाव के साथ आपको जीत मिलने की अच्छी संभावना है। ये सप्ताह आपके लिए अच्छा रहना चाहिए। आगे बढ़ें, व्यापार सेक्टर की बात करें। व्यापार सेक्टर में चाहे आपका लघु उद्योग है या किसी बड़े पैमाने का उद्योग आप करते हैं, व्यापार सेक्टर में भी ठीक जाएगा। लेकिन जिनका व्यापार इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड है उनको विशेष तौर से सावधानी की आवश्यकता है। सावधानी क्या, आपके आपके व्यापार में आपका आना जाना भी होता है, तो ये सप्ताह क्योंकि अब सूर्य जो है सत्रह जुलाई को राशि परिवर्तन कर जाएंगे, तो थोड़ा सत्रह तारीख तक आप लोग ध्यान रखें। हालांकि राशिफल मैं चौदह तारीख तक बता रहा हूँ, लेकिन सत्रह तारीख तक आपको आपकी यात्राओं में आपको सावधानी बरतना अवश्य चाहिए, जिनका धनु लगन है या जिनकी धनु राशि है। ठीक है, बस इतना भर आप ध्यान रखें, अदरवाइज आपके व्यापार में ईश्वर की कृपा आपको प्राप्त अवश्य होगी। आगे बढ़ें, दाम्पत्य जीवन की बात करें। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा गाज गिरने की संभावना है। दाम्पत्य जीवन में चाहे आप पति हैं चाहे आप पत्नी हैं, अपने विचारों को नियंत्रित रखें। इस सप्ताह कहीं ना कहीं बेतू तू तड़ाक होने की संभावना बन सकती है। अगर मन में प्रेम हो तो एक व्यक्ति को साइलेंट रहना ही चाहिए। आप बस समझें, ग्रहों का इशारा समझें कि भाई ये सप्ताह हमारे ग्रह अच्छे नहीं हैं, इसलिए अगर हमारे पति को गुस्सा आता है शांति से काम लें, और भाई पत्नी को गुस्सा आता है तो पति शांति से काम लें। बस शांति से काम लें, सप्ताह निकल जाएगा, सत्रह तारीख बीत जाएगी, सूर्य ट्रांसफर हो जाएंगे, फिर कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मतलब ये नहीं है कि फिर लड़िएगा, लड़ना नहीं है, ये तो हमेशा के लिए ख़राब बात है। लेकिन ये सप्ताह थोड़ा सा दाम्पत्य जीवन के लिए सावधानी का विषय है। जी, स्वास्थ्य को लेकर के बात कर लेते हैं। नीच के मंगल अष्टमेश है, यानी कि अष्टम भाव में, अष्टमेश तो नहीं है, अष्टम भाव में बुध साथ में विराजमान है, तो ये सप्ताह कहीं ना कहीं गुप्त रोग होने की संभावना बन सकती है। पैरों में दर्द हो सकता है, मूत्राशय से संबंधित कोई रोग आपको हो सकते हैं। तो ये सप्ताह थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखें। इस सप्ताह योग, व्यायाम, अच्छे से खान पान का आप लोग ध्यान रखें। पानी की भरपूर मात्रा इस सप्ताह आप लोग लें।
कुल मिलाकर के ये सप्ताह आपके लिए ईश्वर की कृपा से सुंदर शुभ जाना चाहिए। और देखो भाई, अधिक जानकारी के लिए तो मैं तो यही कहूँगा, अपनी कुंडली का एनालिसिस कराएं, अपनी कुंडली का अच्छे से अध्ययन कराएं, अपने या हाथ की रेखाओं का अध्ययन कराएं, तब उपाय किए जाएं तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि वो आपकी अपनी होती है। और ये सार्वजनिक रूप से जिनकी भी सेक्रेटेरियस राशि है, जिनकी भी धनु राशि है, हम सब के लिए बता रहे हैं। अब उपाय की बात कर लेते हैं। इस सप्ताह पीले वस्त्र पहने तो ज़्यादा अच्छा है। इस सप्ताह पीले रंग का तिलक या पीले रंग की बिंदी मस्तक पे लगाएं तो ज़्यादा अच्छा है। इस सप्ताह गोल्ड ज़रूर पहने, ज़्यादा नहीं हम कहते हैं, लेकिन अगर कोई गोल्डन छल्ला या गोल्डन अंगूठी है तो आपकी तर्जनी उंगली में, इंडेक्स फिंगर में आप गोल्ड की कोई भी चीज़ पहने तो आपके लिए शुभ फल मिलेगा। या एक रामबाण उपाय, हथेली में यहाँ ये जुपिटर माउंट होते हैं आपकी इस उंगली के नीचे, तो महिलाएं बाईं तरफ, पुरुष दाहिनी तरफ इस जुपिटर माउंट के ऊपर हल्दी का तिलक बृहस्पतिवार के दिन लगा लें या परडे लगा लें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब हम दर्शकों अगली राशि की बात करते हैं। बात करते हैं कैप्रिकॉन, बात करते हैं हम मकर राशि की। अब मकर राशि है साहब, बड़ी कई बार अपनी पे आ जाए तो चाहे कुछ भी हो जाए, बड़ा कई बार इस राशि के जातक जो होते हैं वायदे के लिए कई बार बहुत ज़्यादा अड़ियल स्वभाव के हो जाते हैं। अड़ियल इन द सेंस, जो मन में आ जाए, जो ठान लें तो वो कई बार कर गुजरने की तमन्ना उनके मन में बहुत ज़्यादा हो जाती है। बहुत अच्छी राशि है, बहुत विशाल हृदय की राशि है, लेकिन वायदा कई बार ये राशि दे दे तो वायदा खिलाफी इस राशि को महसूस होती है और कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर के इस राशि के मन में, इस राशि के जातकों के मन में थोड़ा सा फिर निराशा हो जाती है। आगे बढ़े, अब हम इस राशि की बात करते हैं जिनकी मकर राशि है, उस राशि के जातक जो जितने भी स्टूडेंट वर्ग में हैं, तो बेटा इस सप्ताह कहीं ना कहीं कोई अच्छा एग्ज़ाम आपका पास हो सकता है, अच्छी विद्या आपको मिल सकती है, अच्छे टीचर आपको मिल सकते हैं, मिल सकते हैं इन द सेंस कई बार हम टीचर की तलाश कर रहे होते हैं, ट्यूटर की तलाश कर रहे होते हैं, अच्छे किसी कोचिंग सेंटर की तलाश कर रहे होते हैं, ये शुभ संदेश है, अच्छे किसी इंस्टीट्यूट की तलाश कर रहे होते हैं, तो ये सप्ताह कहीं ना कहीं अच्छा संदेश आपको दे सकता है। पढ़ाई लिखाई में आपको विजय इस सप्ताह अवश्य मिलेगी। ओम एम सरस्वतै नमः या ओम ह्रीं सरस्वतै नमः, इस मंत्र का अजप अजप बेटा करते रहें। घर से मीठा गुड़ खा करके निकलें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं जॉब सेक्टर की, चाहे आप प्राइवेट रूप में हैं चाहे आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं।
अगर हम जॉब सेक्टर की बात करते हैं तो आपके सप्तम भाव में, सप्तम भाव में मंगल और बुध विराजमान है। और यदि हम लाभ स्थान की बात करते हैं तो बृहस्पति वहाँ विराजमान है, चंद्रमा भी बीच में आ रहे हैं। कहने का मतलब कि जॉब सेक्टर के लिए चाहे प्राइवेट या गवर्नमेंट है, ये सप्ताह उम्मीदों पर खरा उतरना चाहिए। कहीं ना कहीं इस सप्ताह आपको आनंद की प्राप्ति होनी चाहिए, कहीं ना कहीं इस सप्ताह आपको कुछ मिलना चाहिए, कहीं ना कहीं इस सप्ताह आपका प्रमोशन, आपको ब्रेवोनेस, आपको शाबाशी कुछ ना कुछ आपके बॉस से आपको मिलनी ही चाहिए। ये सप्ताह आपके लिए मुफीद है, अच्छा है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर किसकी, व्यापारी वर्ग की। चाहे आप छोटे व्यापारी हैं, चाहे आप बड़े व्यापारी हैं, व्यापार वर्ग में भी ये सप्ताह चार चांद लगाने वाला है। खुशखबरी की बात है। तो भैया अपना व्यापार अच्छे से करें, सूझबूझ से करें, कहीं ना कहीं फंसा पैसा आपको इस सप्ताह मिल सकता है। जिनके पास आपका बड़ा धन है, फ़ोन ज़रूर कीजिएगा, प्रेम से कीजिएगा। आपकी वार्तालाप कहीं ना कहीं आपको मिठास दे सकती है, आपको राहत दे सकती है। ये सप्ताह एक चीज़ और मान के चलें, आपकी यात्राओं को भी सुखद बना सकता है व्यापार के रूप में। तो कहीं ना कहीं हालांकि मंगल नीच के हैं बट केंद्र में है, केंद्र के ग्रह का बल बढ़ जाता। तो ये कहने का भाव यही है, व्यापार के रूप में आप अच्छे से आराम से व्यापार करें, कोई भय डर वाली बात नहीं है। दाम्पत्य जीवन की बात कर लेते हैं, बस थोड़ा गुस्से पे काबू रखें दाम्पत्य जीवन में इस सप्ताह, अदरवाइज किसी तरह की कोई ऐसी अनहोनी, किसी भी प्रकार की बड़ी दुर्घटना का कोई अंदेशा नहीं है। बड़ी दुर्घटना इन द सेंस, कई बार बहुत बड़ी मनमुटाव हो जाती है, बहुत बड़ा पारिवारिक क्लेश हो जाता है, तो इन सब चीज़ों से कहीं ना कहीं भय नहीं है। पति पत्नी यदि बहुत दिन से गुस्से में चल रहे हैं तो, तो ये सप्ताह आपको प्रेम भरा आपके लिए हो सकता है। प्रेम प्रसंगों की बात करें, प्रेम प्रसंगों के लिए ये सप्ताह सामान्य जाएगा, नॉर्मल जाएगा, किसी तरह की कोई ऐसी चिंता का विषय नहीं है। अब हम लौट करके आते हैं आपके स्वास्थ्य पर, जो सबसे इम्पोर्टेंट है। स्वास्थ्य की दृष्टि से ये सप्ताह सबसे ज़्यादा कमज़ोर है। कहीं ना कहीं मानसिक बेचैनी, पेट में गड़बड़ी, इस सप्ताह आपको भरपूर नींद लेने की आवश्यकता है। इस सप्ताह आपको भरपूर फल खाने की आवश्यकता है। वैसे तो ये सारी चीज़ें हमेशा हो तो अच्छा है। इस सप्ताह आपको पानी की मात्रा ज़्यादा लेनी है। इस सप्ताह आपको आपके टिफ़िन पर नज़र रखनी है, आपका टिफ़िन किस प्रकार का है, सुपाच्य हो, अच्छा हो तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। ये सप्ताह कहीं ना कहीं पेट में तो वेदना आपको देगा ही देगा। ये सप्ताह कहीं ना कहीं गैस की प्रॉब्लम आपको देगा ही देगा। डिसेंट्री भी हो सकती है और कॉन्स्टिपेशन भी आपको इस सप्ताह बढ़ सकती है। घबराने की आवश्यकता नहीं है। विभिन्न प्रकार के भारतवर्ष है, बहुत सारी चीज़ें सभी लोग जानते हैं। घरेलू नुस्खे अपनाइएगा और सदा सुख पाइएगा। आगे बढ़ें, यदि अब हम बात करते हैं कहीं ना कहीं ओवरऑल आपका ये सप्ताह कैसा रहेगा, ईश्वर की कृपा से ठीक ठाक रहेगा। बस उपाय के तौर पे आपको क्या करना है ये मैं आपको बता देता हूँ।
इस सप्ताह आपको शनि की साधना आराधना अवश्य करनी चाहिए। इस सप्ताह आपको पीपल के नीचे एक बार जाके हनुमान चालीसा पढ़ना चाहिए। इस सप्ताह आपको हनुमान जी का ध्यान करते हुए शनिवार की संध्या में बजरंग बाण अवश्य पढ़ना चाहिए। इस सप्ताह आपको काली चीज़ों का दान करना चाहिए। और सबसे अच्छा सबसे अच्छा इस सप्ताह जो जामुन का फल होता है, जामुन का फल, तो वो शनिवार के दिन या तो बांट दें 100-200 ग्राम जितना आपकी इच्छा हो, और यदि आपको लगता है कि साहब बांटा बांटा तो जाता नहीं है, तो आप जा कर के भगवान श्री गणपति को इस सप्ताह जामुन का फल चढ़ा दें तो सोने पे सुहागा। अन्य मजहब अन्य बिरादरी से संबंधित भी लोग हमारा कार्यक्रम देखते हैं। जामुन का फल बांट दें, ब्लैकबेरी जिसको कहते हैं, या काले वाले जो रसगुल्ले होते हैं ब्लैक वाले, वो कहीं पर सात सेवन की संख्या में देने हैं। किसी को डोनेट कर दें या किसी बुज़ुर्ग को दे दें, बच्चे को खिला दें दो चार को, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी। उपाय में ये कीजिएगा। अगली राशि की तरफ बढ़ते हैं, कुंभ राशि एक्वेरियस। क्या कहता है आपका राशिनामा इस सप्ताह? एक्वेरियस है। एक्वेरियस की पहचान होती है कि जिनका कुंभ लगन होता है या कुंभ लगन में जिनकी कुंभ राशि विराजमान हो रही होती है एक्वेरियस, तो कहीं ना कहीं आप शरीर के बहुत छोटे नहीं होंगे, लंबे व्यक्ति होते हैं, भावुकता आपके अंदर कूट कूट के भरी होती है, किसी भी चीज़ पर आपकी आंखें जल्द नम हो जाती हैं, वायदे के सच्चे, इरादे के पक्के होते हैं, बट जीवन भर तलवार चलाते हैं, मतलब संघर्षशील जीवन। लाखों करोड़ों में खेलने वाले व्यक्ति के भी जीवन में संघर्ष होता है। वास्तव में जिनकी जन्मजात कुंभ राशि हो या पुकारती राशि हो या कुंभ लगन हो, ये होता है। कहीं ना हो तो बात अलग भी हो, हो सकती है। हर चीज़ का अपवाद भी होता है, तोड़ भी होती है। अब हमें छात्र वर्ग की हम आपसे बात कर लेते हैं कि छात्र वर्ग के लिए ये सप्ताह कैसे रहने वाला है। थोड़ा बेटा आपकी पढ़ाई को आपसे विचलित करेगा, आपको बेचैन करेगा, इसलिए अपनी एजुकेशन पर छात्र वर्ग, स्टूडेंट वर्ग पूर्ण ध्यान दें। जॉब की बात कर लेते हैं, चाहे आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं या प्राइवेट सेक्टर में हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, कुछ भी हैं, तो ये सप्ताह अच्छा रहेगा, अच्छा व्यतीत होगा, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस आपको ले डूबेगा। इस सप्ताह जो भी किसी भी प्रकार की जॉब में है, ओवर कॉन्फिडेंस किसी भी वर्क में ना दिखाएं, है ना। आपके आपके जो बॉस हैं, आपसे जो सीनियर हैं और आपसे जो जूनियर हैं, सभी के साथ इस सप्ताह प्रेम बना करके रखें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अदरवाइज़ कोई ऐसी बहुत बड़ा अहित होने की संभावना नहीं है। हाँ, बहुत बड़े लाभ की संभावना नहीं है, लेकिन बहुत बड़ी किसी अहित दृष्टि की भी संभावना नहीं है। व्यापार सेक्टर की बात करें तो व्यापार सेक्टर में ये सप्ताह अच्छा जाना चाहिए, क्योंकि बृहस्पति केंद्र में है, चंद्रमा भी केंद्र में आ रहे हैं बृहस्पति के साथ इस सप्ताह में। बस एक चीज़ की सावधानी रखें, अपनी बोली पर, अपनी भाषा पर, अपने कमिटमेंट पर खरा उतरने का प्रयास करें। और इस सप्ताह अगर किसी ने आपको कोई कमिटमेंट दिया है तो यदि उसका कमिटमेंट ख़राब होता है तो उससे लड़िएगा मत। तो हमने जैसा भी आपसे समझाया है कि इस सप्ताह किसी भी प्रकार का मन मुटाव करने की आपको आवश्यकता नहीं है। ये सप्ताह धीरजता से, गंभीरता से व्यतीत कर लीजिएगा, ईश्वर की कृपा हो जाएगी। दाम्पत्य जीवन की बात करते हैं तो दाम्पत्य जीवन में भी इस सप्ताह मधुरता रहेगी, ईश्वर की कृपा रहेगी, किसी प्रकार से कोई अनहोनी होने का अंदेशा नहीं है। और भगवान आपके प्रेम को यूं ही आगे बढ़ाए, हम तो भगवान से, भगवती से ऐसा ही चाहते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखें इस सप्ताह ओवरऑल इस राशि के जातक हल्का सा अपनी सेहत का ध्यान रखें और अपने थॉट्स, अपने विचार, अपनी बुद्धि पर संयमता रखें, अदरवाइज किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। जिन जातकों का कुंभ लगन है, अब हम बात करते हैं आपके उपाय की। उपाय के रूप में आपको हम कुछ बातें बता देते हैं। शनिदेव की साधना आराधना इस सप्ताह करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शनिवार के दिन कहीं पर भी शनिदेव की प्रतिमा हो या पीपल का पेड़ हो, सात बत्तियों का दीपक, केवल एक शनिवार सात बत्ती का दीपक सरसों का तेल डाल करके ओम बोल करके जला करके संध्या के समय आ जाए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इस सप्ताह जैसे मैंने कहा ब्लैकबेरी, काली जामुन गणेश जी को चढ़ाना या बांटना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस सप्ताह काले रंग का रुमाल खासतौर से शनिवार के दिन जेब में रखना आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर काले रंग का रुमाल नहीं रख सकते हैं कोई बात नहीं है। इस सप्ताह अगर आप काजल लगाते हैं, अब महिलाएं तो अक्सर लगाती ही हैं, तो काजल का प्रयोग इस सप्ताह कीजिएगा या काजल की डिब्बी किसी को भी डोनेट कीजिएगा तो बहुत अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं पाइसेस meen rashi की। तो meen rashi के जातक इस सप्ताह कैसा उनका भविष्य फल जाने वाला है, आइए आपको हम बता देते हैं। आइए सबसे पहले हम स्टूडेंट वर्ग की बात करते हैं, छात्र वर्ग की बात करते हैं।
meen rashi के हिसाब से छात्र वर्ग की बुद्धि भाव में मंगल और बुध विद्यमान है। हालांकि मंगल नीच राशि के हैं, लेकिन बुध भी वहीं विद्यमान हैं, बुद्धि के स्वामी। तो छात्र वर्ग के लिए यह सप्ताह नॉर्मल जाएगा, न बहुत अच्छा और न बहुत ही कमज़ोर। इस सप्ताह यदि बच्चों कोई आपका कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है या कुछ भी ऐसी चीज़ है, थोड़ा गंभीरता के साथ दें और कुछ ना कुछ मीठा खा करके घर से निकलें और भगवान श्री गणपति की गणेश चालीसा पढ़ करके आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी करें, या जिस सब्जेक्ट में कोई आपको हार्डनेस लग रही है तो माँ सरस्वती चालीसा या गणेश चालीसा का आप पारायण करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। अब यहाँ पर हम जॉब सेक्टर की बात करते हैं, चाहे आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं चाहे आप प्राइवेट सेक्टर में हैं, ये सप्ताह कहीं ना कहीं आपको शुभ संदेश प्राप्त हो सकते हैं। ये सप्ताह कहीं ना कहीं आपके भाग्य में वर्धन कर सकता है। इस सप्ताह कहीं ना कहीं आपको आपकी खोई हुई सीट वापस मिल सकती है। इस सप्ताह कहीं ना कहीं आपका प्रमोशन हो सकता है। इस सप्ताह कहीं ना कहीं किसी विशेष प्रकार के लाभ की कोई संभावना बन सकती है। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, आपके सुख में कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा अवरोध महसूस होगा। इस सप्ताह आपकी भागा दौड़ी बढ़ सकती है। तो भैया काम है, काम में कई बार इजीनेस होती है और कई बार किसी भी वर्क में हार्डनेस आ जाती है, तो आप काम से जी ना चुराएं, आलस्य को इस सप्ताह दूर रखें, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार सेक्टर की बात कर लेते हैं। बिजनेस में आप किसी भी प्रकार के व्यापारी हैं, लघु उद्योग के व्यापारी हैं या बड़े व्यापार में हैं, तो ये सप्ताह आपके लिए ठीक ठीक जाएगा। सामान्य स्थिति का ये सप्ताह जाएगा। हाँ, इस सप्ताह आपकी भी भागादौड़ी बढ़ सकती है, क्योंकि चतुर्थ भाव में सूर्य ग्रहण दोष है और दसम भाव में शनि सूर्य से दृष्ट हैं, सूर्य शनि से दृष्ट हैं। इस सप्ताह किसी धोखे का शिकार आप हो सकते हैं। किसी भी धोखे से बचने का पूरा पूरा प्रयास करें, नहीं तो जिनकी meen rashi है और वो व्यापार में है तो आपको किसी प्रकार का कोई धोखा मिल सकता, ठगी का शिकार हो सकते हैं, पैसा नुकसान हो सकता है। ऐसी कुछ संभावना इस सप्ताह आपकी राशि के साथ बन रही है। तो कहने का मतलब अलर्ट रह करके इस सप्ताह अपने व्यापार को करें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा। दाम्पत्य जीवन नॉर्मल जाएगा, स्थिति ठीक रहेगी। और यदि दाम्पत्य जीवन के साथ साथ हम प्रेम प्रसंगों की बात करें तो प्रेम प्रसंगों में भी ये सप्ताह थोड़ा सा चर्चा वाला विषय बन सकता है। कहीं ना कहीं किसी छोटी मोटी मनमुटाव या किसी बदनामी का शिकार हो सकते हैं। इसलिए बच्चों, जब भी कहीं ना कहीं आपका मन होता है कि यहाँ मैरिज करना है या कुछ करना है, सबसे पहली आज्ञा अपने माता पिता, बस अपने माता पिता से अपनी दिल की बात करें, तब किसी भी संबंध में आगे बढ़ें तो भगवान आपका साथ देगा। माता पिता से कुछ भी छिपा करके यदि आप करते हैं तो आपके लिए घातक सिद्ध हो सकता है, मे बी फाटल। अब देखिएगा उपाय के रूप में मीन राशि के जातक क्या विशेष उपाय करें। मीन राशि के जातक खास तौर से बृहस्पतिवार के दिन मस्तक पे पीला तिलक जरूर लगाएं। बृहस्पतिवार के दिन बेसन की कोई भी मिठाई तकरीबन 250 ग्राम भगवान विष्णु को बृहस्पतिवार यानी थर्सडे, ऑन थर्सडे जा कर के चढ़ावें, आपके लिए आपको विशेष लाभ मिलेगा। रामबाण इलाज। बृहस्पतिवार के दिन विष्णु सहस्रनाम पढ़िए या सुनिए, बस इतना ही बहुत है। अन्य जाति अन्य धर्म से संबंधित बहुत लोग हमारे कार्यक्रम देखते हैं, वो क्या करें, केवल उस दिन बृहस्पतिवार के दिन, थर्सडे के दिन पीले रंग की कोई भी मिठाई आप बांट दीजिएगा। बृहस्पतिवार के दिन आपके अपने भोजन में कोई भी पीले रंग की मिठाई हो तो आपके लिए अति उत्तम शुभ फलदायी होगी। बृहस्पतिवार के दिन पीले रंग का रुमाल अपनी पॉकेट में रखेंगे तो इससे भी आपको विशेष प्रकार के लाभ की प्राप्ति होगी। तो दर्शकों, ये था इन चार राशियों का ब्यौरा। जो किसी की कोई भी राशि हो सकती है, तो हमने 12 की 12 राशियों के लिए 3 एपिसोड वीकली बनाए हैं। हर सप्ताह मंडे से लेकर के मंडे टू संडे आपका करीब करीब राशिफल रहेगा और उसके लिए हमें क्या-क्या उपाय करने हैं वो आपको हर सप्ताह पता लगते रहेंगे। तो आप हमारा वीकली राशिफल 12 के 12 राशि के जातक हर महीने देख सकते हैं। दूसरी बात, ये था बड़ा ही शॉर्टली, बड़ा ही संक्षिप्त विवेचन, क्योंकि अब देखो एक व्यक्ति की एक राशि नहीं है, करोड़ों लोगों की एक सी राशि होती है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, अगर पूर्णता की तरफ जाना है, बिल्कुल डिस्कशन करना है, बिल्कुल सही पॉइंट पर जाना है, तो उसके लिए हम किसी भी व्यक्ति को अपनी जन्म पत्रिका दिखा सकते हैं। जन्म पत्रिका, होरोस्कोप, डेट ऑफ बर्थ ना हो तो हम अपने हाथ की रेखा दिखा करके पूर्ण तरीके से डिस्कस कर सकते हैं और उसके उपाय भी जान सकते हैं। क्योंकि देखो, पूरी जानकारी के लिए आपकी दशा, अंतर्दशा, महादशा, आपकी नवांश कुंडली है ना, बहुत सारी चीज़ें देखनी होती हैं और समझनी होती हैं, तब पूर्ण रिजल्ट आ पाता है। ये तो फिर भी मैं इतना बताने का प्रयास करता हूँ कि कुछ कुछ ना कुछ तो आपको मिल जाए, बेटर देन नथिंग वाली बात होती है। दर्शकों, यदि आप संस्थान से अपनी होरोस्कोप बनवाना चाहते हैं या बच्चों की बनवाना चाहते हैं या आप किसी भी प्रकार से हमसे मिलना चाहते हैं या कहीं दूर दराज आप रहते हैं, तो इन सब सुविधाओं के लिए आप हमारे संस्थान से संपर्क कर सकते हैं प्रातःकाल 10 बजे से लेकर के शाम 6 के बीच में। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं।
नमस्कार।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
लगभग बीसों लाख का कर्जदार था। लड़के लड़कों से बहुत परेशान था, लेकिन आपके छोटे छोटे नुस्खों के बताए हुए तरीकों से मेरा व्यापार भी चलने लगा और मुझे सुख अनुभव होने लगा।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।